Hello everyone, hope you all are absolutely fine. Welcome to my channel Indian life in Saudi Arabia and welcome to today's video. हम हैं आभा हॉलीडे ट्रिप पर और आप हमारे साथ एक्सप्लोर कर रहे हैं Abha City. तो चलिए करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। पिछले वीडियो में आपने देखा हम थे आभा डैम पर, जहां पर हमने बहुत ही अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड किया। लेकिन ऐसे डैम्स हमें इवन Riyadh में भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि वादी नमर, वादी हनीफा, हायर लेक पार्क। लेकिन अलग सिटी होने की वजह से यहाँ का एटमॉस्फेयर भी बिल्कुल अलग है। हम हैं आर्ट गैलरी के पास और अभी दोपहर का टाइम है और हम यहाँ पर कुछ लंच वगैरह कर लेंगे, तो बाहर से ही हमने खाना लिया है। यही पार्क ही में बैठकर हम लंच कर लेंगे और इसी के बाद ही हम जाएंगे हमारे दूसरे डेस्टिनेशन पर, जो कि होगा Saudah Mountain. ये देखिए Saudi Arabia का फेमस फ़हम और खब्सा राइस। तो खब्सा यहाँ का नेशनल डिश है, इसके साथ है ये खुबूस जो Saudi Arabia की रोटी है वही है। साथ ही में हमें मिलता है सैलड और ये है रोस्टेड ग्रिल्ड चिकन। बस अब लंच के बाद हम अपनी जर्नी फिर से स्टार्ट कर चुके हैं। हमने आर्ट गैलरी का पता किया, लेकिन अभी जो है सीज़न नहीं है, इसीलिए आर्ट गैलरी अभी बंद है, तो हम वहाँ पर विज़िट नहीं कर सकते हैं। यहाँ हम चढ़े जा रहे हैं माउंटेन के ऊपर, तो रास्ते आप देख सकते हैं इस तरीके से है और साइड से व्यू भी आप देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है। पूरे जो है Abha City का व्यू बिल्कुल इसी तरीके से ही दिखेगा। ऊपर इतना बढ़िया सा आसमान जिसमें बादल नज़र आते हैं और नीचे होगा पहाड़ और कई सारे घर। और ये देखिए यहाँ पर यहाँ का ट्रेडिशनल मिट्टी से बना हुआ हाउस स्ट्रक्चर। तकरीबन 20 से 30 मिनट की ड्राइविंग के बाद हम पहुंच चुके हैं Saudah Mountain. ये देखिए यहाँ पर गाड़ियाँ पार्क कर सकते हैं। लोकल वेंडर्स हैं यहाँ पर, देखिए जो कि फ्लावर के बने हुए क्राउन बेच रहे हैं। एट लास्ट हम पहुँच गए हैं Abha City का सबसे मेन व्यू पॉइंट पर और बस यहाँ पर से हमें दिखने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ बड़े बड़े पहाड़, वादियाँ, बादल और ये घना जंगल। हम हैं एट प्रेजेंट Saudi Arabia के सबसे हाईएस्ट माउंटेन पर और ये है highest view point. Cable car ride कर सकते हैं हम यहाँ से, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर अभी सारे केबल कार्स बंद हैं।
3000 मीटर्स की हाइट पर हैं हम अभी, जो है Saudah mountain which is the part of vast Asir national park. बहुत सारे घने घने पेड़ हमें देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर, ढेर सारी ग्रीनरी हरियाली है। ये देखिए छोटे छोटे फ्लावर्स हैं और इस तरीके से स्पॉट बनाया हुआ है, तो यहाँ पर आकर हम रुक सकते हैं, खड़े होकर देख सकते हैं। बाउंड्रीज बनाई हुई हैं पत्थरों से। यहाँ पर वुडन स्टेप्स बनाए हुए हैं, तो इससे होते हुए हम नीचे भी जा सकते हैं। ये देखिए, ये है रास्ता। पिक्चर्स क्लिक करने के लिए बेस्ट बैकग्राउंड है, आप देख सकते हैं बिल्कुल नेचुरल है। और यहाँ पर बहुत सारे लोग पिक्चर्स क्लिक कर रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं और हम भी यहाँ पर पिक्चर्स क्लिक करेंगे। ये देखिए गुड्डू, गुड्डू के डैडी हाय बोल रहे हैं। बिल्कुल काम प्लेस है नेचर के करीब और यहाँ पर से देखने से बिल्कुल मतलब आंखों को इतनी ठंडक मिलती है, क्योंकि हम Riyadh में रहते हैं, वहाँ की ट्रैफिक, लाइटिंग्स, बिल्डिंग्स, मॉल्स, यही सारा कुछ हमें देखने को मिलता है। इस तरीके से नेचर के करीब हम अभी आए हैं Saudi Arabia में और यहाँ पर बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए साइन बोर्ड्स लगाया हुआ है, तो कुछ डायरेक्शंस हो, इन्फॉर्मेशन हो, वार्निंग हो, सजेशंस हो, तो इसमें ये सारा कुछ लिखा हुआ है। इस माउंटेन की खास बात है यहाँ की सीनरी, यहाँ के व्यूज़ और यहाँ का फ्रेश एयर, साथ ही यहाँ का वाइल्ड नेचर, घने जंगल और इस तरीके से हल्के हल्के बादल भी दिख रहे हैं। मोस्टली जो है दूसरे टाइम जब हम जुलाई अगस्त में आते हैं तो बादल बिल्कुल हमें नज़दीक से दिखने को मिलते हैं, बिल्कुल मूव करते रहते हैं। लेकिन अभी ज़्यादा बादल नहीं है, लेकिन हमेशा ही सीज़न के टाइम पर यहाँ पर बादल देखने को भी मिलते हैं। ये वही वुडन स्टेप्स हैं। तो अब हम यहाँ से नीचे भी जा रहे हैं, तो बड़ा ही मतलब हमें केयरफुल रहना होगा और स्लोली स्लोली हम गुड्डू के साथ नीचे जा रहे हैं।
यहाँ पर हम केबल कार राइड कर सकते हैं, माउंटेन हाइक कर सकते हैं, कैंपिंग ट्रिप्स प्लान कर सकते हैं। ऐसे ही कई सारे आउटडोर एक्टिविटीज़ यहाँ पर किया जा सकता है। ये देखिए नीचे कुछ इस तरीके से घने घने पेड़ हैं, बहुत ही पुराने लग रहे हैं। ये देखिए इसके जो ब्रांचेस हैं ये इस तरीके से है। हमें यहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन हमें केयरफुल भी रहना है क्योंकि यहाँ पर से हम नीचे जा रहे हैं। जो पाथ बना हुआ है हमें उसी को ही फॉलो करना है। इससे हटकर अगर हम जंगल में जाते हैं या फिर आसपास दूसरी जगह जाते हैं तो यहाँ पर जो सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं वो आकर हमें वापस से पाथ पर आने के लिए बोलते हैं। ये देखिए इस तरीके से रास्ता बना हुआ है। यहाँ पर हमें सब क्लियर नज़र आ रहा है, लेकिन हमें पता चला कि जब सीज़न होता है यानी कि जब बारिश वगैरह होती है तो उस टाइम पे इस तरीके से क्लियर व्यू नहीं दिखते हैं क्योंकि हर जगह होती है सिर्फ क्लाउड्स जो कि मूव करते रहते हैं। सो, ये एक अलग एक्सपीरियंस है और वो एक अलग एक्सपीरियंस होगा। यहाँ से केबल कार्स के थ्रू हम दूसरे माउंटेन्स भी जा सकते हैं। ये जो सौदा माउंटेन है इसके डाउन साइड साउथ में रजल अल्मा करके प्लेस है जहाँ पर हमें एंशिएंट स्टोन विलेज देखने को मिलता है, वहाँ पर भी जाया जा सकता है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया अभी केबल कार्स सारे बंद हैं क्योंकि सीज़न नहीं है, आ, लेकिन फिर भी हम आ, स्टोन विलेज जाएंगे, माउंटेन से होते हुए ही जाएंगे। तो कल हम वहाँ का ट्रिप प्लान करेंगे। ये देखिए कितना प्यारा प्लांट है, इस पर फ्लावर्स भी लगे हुए हैं छोटे-छोटे। तो बस अब हम और नीचे नहीं जाएंगे, अब हम जाएंगे वापस। थोड़े से प्लांट के ब्रांचेस मैंने तोड़ लिए हैं, इसे मैं साथ में ले जाऊंगी। शाम होने वाली है तो अब हम जाएंगे वापस क्योंकि रात के टाइम पे यहाँ पर लाइटिंग्स तो नहीं है और यहाँ पर रहना भी सेफ़ नहीं होगा, तो इसलिए हम अब यहाँ से जाएंगे वापस। ये देखिए यहाँ से सनसेट का व्यू, यहाँ पर भी लोग वेट करते हैं सनसेट देखने के लिए या फिर सनराइज़ देखने के लिए। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो अभी बिल्कुल अंधेरा होने वाला है और यहाँ से सारे माउंटेन्स कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं और वहाँ पर है मेन रोड्स जहाँ पर से कार आ जा रही हैं। और इस तरीके से आप देखिए कितना मतलब कि गहरा खाई है, बहुत ही डेंजरस है, ज़्यादा नज़दीक नहीं जाना चाहिए। बहुत सारे माउंटेन्स है और इसी के बीच में से ये देखिए रास्ते बने हुए हैं और यहाँ पर है माउंटेन्स के बीच में ही छोटे-छोटे विलेजेस, टाउन्स। शाम हो गई है इसीलिए क्लियरली नहीं दिख रहा है। ऐसे ही बहुत सारे स्पॉट्स हैं जहाँ पर लोग आकर रुकते हैं और बैठते हैं आराम से और माउंटेन्स देखते हैं, स्काई देखते हैं, यहाँ का जो वेदर है उसे एंजॉय करते हैं।
ये देखिए इस तरीके से लोग अपने कार को पार्क करके नीचे इस तरीके से बैठ जाते हैं, टाइम स्पेंड करते हैं। रात होने वाली है और हम अभी यहाँ से निकल जाएंगे, तो बस अपना वीडियो मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आपको पता है ना क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को शेयर करना है और कमेंट भी ज़रूर कीजिए। मिलते हैं Abha के नेक्स्ट प्लेस पर, तब तक के लिए stay safe, stay healthy. Thank you so much for watching and keep watching Indian life in Saudi Arabia.